नमस्कार प्यारे बच्चों, आज class seventh English book honeycomb के फर्स्ट चैप्टर से शुरू करेंगे। ये जो बुक है हमारी 2021 टू 222 के सेशन के लिए है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज जो फर्स्ट लेसन है हमारा होगा, वो होगा फर्स्ट लेसन, और इस फर्स्ट लेसन में Three Questions चैप्टर है, ये टाइटल हम करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बिफोर यू रीड, पढ़ने से पहले। A king has three questions and he is seeking answers to them. एक राजा हैज Three Questions, एक राजा के तीन प्रश्न हैं, and he is seeking answers to them, और वो उनके उत्तर खोज रहा है, सीकिंग खोज रहा है, आंसर देम उनके। What are the questions, वे प्रश्न क्या है जिनके वो आंसर खोज रहा है। What are the questions. Does the king get what he wants, क्या राजा को मिलता है। Does he gets, does the king gets what he wants, जो वो चाहता है क्या उसको मिलता है, उसको क्या प्रश्नों के उत्तर मिलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं। Three Questions, तीन प्रश्न, हमारे चैप्टर का ये टाइटल है। The thought came to a certain king that he would never fail if he knew three things. The thought, एक विचार राजा के मन में आता है। The thought came to a certain king, एक कोई राजा है, सर्टेन किंग है, निश्चित कोई राजा, उसके मन में एक विचार आता है that he would never fail if he knew three things, कि वो कभी असफल नहीं होगा अगर उसे तीन चीज़ों का, तीन बातों का पता लग जाए, थिंग्स का। These three things were, और ये तीन चीज़ें थी, what is the, what is the right time to begin something, किसी चीज़ को शुरू करने के लिए सही समय क्या है। What is the right time, सही समय क्या है, टू बिगिन समथिंग, किसी चीज़ को शुरू करने के लिए। What people should listen to, और लोगों को किस चीज़ को सुनना चाहिए, कैसी बातें हैं जो उनको सुननी चाहिए, जो उनके लिए फ़ायदेमंद होगी। और जो थर्ड क्वेश्चन है, what is the most important, most important सबसे महत्वपूर्ण थिंग क्या है फॉर हिम टू डू, उसके लिए जो करने की, उसके लिए करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है, क्या बात है। तो the king therefore sent messengers throughout his kingdom, राजा ने अपने मैसेंजर्स, अपने संदेशवाहक भेज दिए, सेंट कर दिए थ्रू आउट his kingdom, अपनी पूरी राजधानी में, जहाँ तक उसका राज्य था, पूरी राजधानी में अपने मैसेंजर संदेश वाहकों को उसने भेज दिया, promising a large sum of money to anyone who would answer these three questions. और साथ में उसने प्रॉमिस किया कि वो एक बड़ी सी सम, बड़ी सी रकम, a large sum of money, पैसे की, वो प्रॉमिसिंग करता है टू एनीवन, किसी को भी, who would answer these three question, जो इन तीनों प्रश्नों के जवाब देगा। तो ऐसे उसने many wise man came to the king, बहुत सारे वाइज मैन, बुद्धिमान आदमी राजा के पास आए, but they all answered his questions differently, लेकिन सभी ने उसके प्रश्नों का जवाब डिफरेंटली दिया, अलग-अलग तरीके से दिया। किसी ने उसके जवाब में कुछ कहा तो किसी ने कुछ कहा, तो सबका जो जवाब था उसके प्रश्नों का वो अलग-अलग था। In reply to the first question, reply जवाब में, प्रत्युत्तर में फर्स्ट क्वेश्चन के, सम सेड, किसी ने कहा, the king must prepare a time table, कि राजा को एक टाइम टेबल तैयार करना चाहिए, देन फॉलो इट स्ट्रिक्टली, और फिर इसको पूरे ध्यान से फॉलो करना चाहिए। Only in this way they said he could, could he do everything at its proper time. इस तरीके से वो, उन्होंने कहा कि वो हर काम को एक प्रॉपर टाइम पे कर सकता है अगर वो अपना एक टाइम टेबल तैयार कर लेता है उस स्थिति में। तो सबका ये विचार था। अदर सेड, दूसरों ने कहा, that it was impossible to decide in advance the right time for doing something. Other said, दूसरों ने कहा, दैट इट वाज इम्पॉसिबल, कि असंभव है, इम्पॉसिबल है, टू डिसाइड इन एडवांस, पहले से ही डिसाइड करना, एडवांस में डिसाइड कर लेना, द राइट टाइम, सही समय, फॉर डूइंग समथिंग, किसी काम को करने का। तो दूसरों ने कहा कि सही काम को करने का जो समय पहले ही डिसाइड कर लेना एक असंभव बात होती है, किसी काम को करने का पहले समय हम ज्ञात नहीं कर सकते, सही समय हम ज्ञात नहीं कर सकते। The king should notice all that what was going on, राजा को सब चीज़ें देखनी चाहिए, नोटिस करनी चाहिए कि क्या हो रहा है। अवॉइड फुलिश प्लेजर्स, और मुक्ता भरी जो खुशियाँ हैं, प्रलोभन है, उनसे उनको बचना चाहिए। तो कुछ नहीं, यहाँ पे राजा को सुझाव दिया। उसके बाद always do whatever seemed necessary at the time, और राजा को हमेशा वो काम करना चाहिए जो उसके लिए ज़रूरी है। यट अदर सेड, फिर दूसरों ने कहा, यट फिर भी, अदर सेड दूसरों ने कहा, that the king needed a council, कि राजा को एक सभा की ज़रूरत होती है, ऑफ वाइज मैन, जो बुद्धिमान आदमियों की सभा हो उसकी ज़रूरत होती है, who would help him act at the proper time, जो उसकी मदद करेंगे सही समय पर काम करने के लिए। हु वुड हेल्प हिम, जो उसकी मदद करेंगे, act at the proper time, सही समय पर काम करने में।
This was because one man would find it impossible to decide correctly. ये ऐसा इसीलिए है, this was because, ऐसा इसीलिए है क्योंकि इससे क्या होगा, this was because one man would find it impossible, क्योंकि एक आदमी के लिए बड़ा इम्पॉसिबल होता है, बड़ा मुश्किल होता है टू डिसाइड करेक्टली, सही तरीके से, करेक्टली सही तरीके से डिसाइड करना कि क्या सही है क्या गलत है, विदाउट हेल्प फ्रॉम अदर्स, बिना दूसरों की मदद से वो डिसाइड करना उसके लिए बड़ा मुश्किल होता है। The right time for every action, हर काम के लिए जो सही समय क्या है ये करना बड़ा मुश्किल होता है। But, but then others said, लेकिन तब दूसरों ने कहा, that there were some things, कि वहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, कुछ बातें हैं, which could be urgent, जो बहुत ज़रूरी हो सकती हैं। These things could not wait for the decision of the council, और ये चीज़ें राजा को करनी होती हैं और इस तरीके से इनको करने के लिए राजा कोई लंबा इंतज़ार नहीं कर सकता कि कब उसका डिसीजन आएगा तभी वो काम करेगा, तो ऐसा वो राजा नहीं कर सकता। In order to decide the right time for doing something it is necessary to look into the future. किसी काम को करने के लिए जो सही समय क्या है उसके लिए राजा को फ्यूचर को देखना पड़ेगा, भविष्य के बारे में सोचना पड़ेगा। And only magicians could do that, और ऐसा तो केवल जादूगर ही कर सकते हैं, मैजिशियन ही कर सकते हैं। The king therefore would have to go to magician, इसलिए राजा को पहले जादूगरों के पास जाना चाहिए। In their answers to the second question, second question के प्रश्न के जवाब में, सेकंड क्वेश्चन के जवाब में सम सेड, कुछों ने कहा कि that the people most necessary to the king were his counsellors, कि राजा के लिए सबसे नेसेसरी, मोस्ट नेसेसरी लोग कौन होते हैं, वो राजा के काउंसलर्स होते हैं, राजा के खुद के, अ, जो सलाहकार होते हैं वो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अदर सेड, दूसरे ने कहा द प्रीस्ट्स, कि पुजारी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। A few others chose the doctors, और कुछ ने कहा कि डॉक्टर, ए फ्यू अदर्स, कुछ दूसरों ने चोज, चुना कि डॉक्टर्स ऐसे होते हैं जो राजा के लिए बड़े ज़रूरी होते हैं। एंड यट, और फिर भी, यट फिर भी, अदर्स सेड, दूसरों ने कहा that his soldiers were the most necessary, कि राजा के जो सिपाही हैं, सोल्जर्स हैं, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, मोस्ट नेसेसरी होते हैं राजा के लिए।
To third question some said, third question के जवाब में कुछों ने कहा साइंस, कि साइंस राजा के लिए बड़ी ज़रूरी होती है। अदर्स चोज फाइटिंग, कुछों ने कहा कि राजा को लड़ाई अच्छी होती है, राजा के लिए लड़ाई करनी चाहिए, उसे युद्ध करने चाहिए। And yet others religious worship, और कुछ ने कहा कि राजा को धार्मिक पूजा करनी चाहिए, वर्शिप करनी चाहिए, फाइटिंग नहीं करनी चाहिए, साइंस से भी राजा कोई मतलब नहीं होना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि कुछ ने कि राजा के लिए वर्शिप पूजा करना जरूरी होता है। As the answers to his questions were so different, जैसे सभी के जवाब थे, आंसर्स थे उन प्रश्नों के, वो सभी क्या थे, डिफरेंट थे, बिल्कुल अलग अलग थे। The king was not satisfied, राजा संतुष्ट नहीं हुआ। एंड गेव नो रिवार्ड, और किसी को भी उसने कोई रिवार्ड, कोई इनाम नहीं दिया। इसकी बजाय इंस्टेड, इसकी बजाय ही decided to seek the advice, उसने सीक, सीक मैंने मांग की, उसने निर्णय लिया, उसने डिसाइड किया, डिसाइडेड टू सीक, उसने निर्णय लिया कि वो मांगेगा, एडवाइस मांगेगा ऑफ अ सर्टेन हर्मिट, किसी एक सर्टेन, एक कोई निश्चित, निश्चित संत से, वो कोई एक क्या मांगेगा उससे, ए, किसी संत से एडवाइस लेगा, उससे परामर्श लेगा। तो राजा ने ऐसा सोच लिया। Who was widely known for his wisdom, और वो संत, ऐसे संत से वो परामर्श लेगा जो अपनी wisdom के लिए जाना जाता हो, नोन फॉर his wisdom, ऐसे वो संत से सलाह लेगा। The hermit lived in a wood, hermit था जो, वो संन्यासी था, वो वुड में रहता था। वुड होता है जंगल, तो वो कहाँ रहता था, जंगल में। तो हर्मिट जो वुड में रहता था, जंगल में रहता था। अब जंगल में रहता था तो राजा जंगल में उस हर्मिट से मिलने के लिए गया। विच ही नेवर लेफ्ट, और उस जंगल से बाहर वो हर्मिट कभी नहीं जाता था, वो संत कभी नहीं जाता था। विच ही नेवर लेफ्ट, छोड़ता, लेफ्ट लीव लेफ्ट लेफ्ट, वो कभी उस जंगल से बाहर नहीं जाता था। ही सेड नो वन, उसने कहा कि कोई नहीं, बट सिंपल पीपल, लेकिन साधारण से लोग। And so the king put on ordinary clothes, और वो कभी किसी से नहीं मिलता था, केवल साधारण लोगों से, सिंपल लोगों से मिलता था। तो इसलिए राजा ने ऑर्डिनरी से कपड़े डाल लिए, साधारण से कपड़े डाल लिए उस हर्मिट से मिलने के लिए। Before he reached the hermit's hut, इससे पहले कि वो हर्मिट की हैट में पहुँचे, रीच्ड पहुँचे, द हर्मिट्स हैट, हर्मिट की झोपड़ी में, the king left his horse, राजा ने अपना घोड़ा छोड़ दिया, विद his bodyguard, अपने बॉडीगार्ड के पास, जो उसके साथ अंगरक्षक थे, जो जंगल में गए थे, उनके पास उन्होंने घोड़ा छोड़ दिया। एंड वेंट ऑन एलोन, और वो अकेला आगे बढ़ गया, वेंट ऑन चला गया, एलोन अकेला, उस मुनि से मिलने के लिए।
As the king came near the hermit's hut, जैसे ही वो राजा उस हर्मिट की झोपड़ी के पास आया, he saw the hermit digging the ground, उसने देखा कि वो हर्मिट है ज़मीन को खोद रहा था। हर्मिट उसको खोद रहा था ज़मीन को। In front of his hut, उसकी झोपड़ी के सामने जो ज़मीन थी उसको वह संत खोद रहा था। He greeted the king and continued digging. और संत ने क्या किया, उसने राजा को जब देखा तो ही ग्रीटेड, उसने उसको ग्रीट किया, नमस्ते की राजा को, एंड कंटिन्यूड डिगिंग, और वो खोदना उसने जारी रखा, डिगिंग जारी रखी। The hermit was old, hermit बूढ़ा था, वीक था, कमज़ोर था, एंड ही वर्कड, और वो काम करता था और जोर जोर से सांस ले रहा था, ब्रीथ सांस ले रहा था हैवीली, जोर जोर से वो सांस ले रहा था हर्मिट, तो बड़ा बूढ़ा था। अब ऐसे में the king went to the hermit and said, वो किंग है हर्मिट के पास गया, राजा के पास, राजा जो हर्मिट के पास गया और उससे बोला, सेड कहा, I have come to you, मैं तुम्हारे पास आया हूँ, वाइज हर्मिट, बुद्धिमान संत, मैं आपके पास आया हूँ, to ask you to answer three questions, कि तुम मेरे Three Questions का जवाब दो, ये पूछने के लिए मैं तुम्हारे पास आया हूँ। How can I learn to do the right thing, how I, how can I learn, मैं कैसे सीख सकता हूँ, टू do करना, the right thing at the right time, सही समय पे सही काम करना, मैं कैसे सीख सकता हूँ। Who are the people I need most, वो ऐसे लोग कौन हैं जिनकी मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। And what affairs are the most important, और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मामले कौन से हैं, अफेयर्स मामले। The hermit listened to the king, hermit ने राजा को सुना, राजा की बात सुनी संत ने। But he did not speak, लेकिन वो कुछ भी नहीं बोला। He went on digging, और वो खोदता रहा, वेंट ऑन डिगिंग, खोदता रहा। You are tired, तुम थके हुए हो, सेड the king, राजा ने कहा कि तुम तो थके हुए हो। Let me take the spade, spade होता है कसी, जो फावड़ा होता है जिससे हम मिट्टी की खुदाई करते हैं, कसी, खेतों में किसान काम करते हैं, स्पेड होता है वो। Let me take the spade, मुझे ये कसी दे दो, मुझे ये फावड़ा दे दो, and work in your palace, और मुझे तुम्हारे प्लेस पर, तुम्हारी जगह पे काम करने दो। Thanks said the hermit, hermit ने कहा कि धन्यवाद, आपने मुझसे पूछा, इसके लिए हर्मिट ने thanks बोला। Said the hermit thanks, giving the king his spade, और राजा को उसने अपनी कसी दे दी, अपना फावड़ा दे दिया। Then he sat down on the ground, तब वो सेट डाउन बैठ गया, ऑन the ground जमीन के ऊपर बैठ गया फिर वो।
When the king had dug two beds, जब राजा ने दो क्यारियाँ खोद दी थी, डग मीन्स खोद दी, बड्स क्यारियाँ, दो क्यारियाँ जब राजा ने खोद दी संन्यासी की, ही स्टॉप्ड, वो रुक गया, एंड रिपीटेड his questions, और फिर उसने अपने, फिर वो अपने तीन प्रश्न थे जो उस संन्यासी को रिपीट किए। The hermit gave no answer, और हर्मिट ने अभी भी उसके प्रश्नों का कोई जवाब नहीं दिया। बट स्टूड अप, लेकिन वो खड़ा रहा। Stretching out his hands for the spade, stretching out फैलाए हुए, his hands अपने हाथों को फैलाए हुए खड़ा रहा, फॉर the spade उस कसी को मांगने के लिए। एंड सेड, और कहा, now you rest, अब तुम आराम करो, एंड let me work, और मुझे काम करने दो। अब संत ने दोबारा उससे कसी ले ली और मांगी कि भाई आप मुझे वापस मेरी कसी दे दो, मेरा फावड़ा मुझे दो और मुझे अब अपना काम खुद करने दो। राजा को ऐसे बोला फिर संत ने। But the king did not give him the spade, लेकिन राजा ने अब उसको स्पेड वापस नहीं दी और उसकी जगह पे वो काम करता रहा। And continued to dig, continued जारी रखा, टू डिग खोदना उसने जारी रखा। वन आवर पास्ट, एक घंटा बीत गया, देन अनदर, फिर दूसरा घंटा बीत गया, दूसरा घंटा भी चला गया, एक घंटा हो गया, उसके बाद दूसरा भी चला गया। द सन वेंट डाउन, और सूरज वेंट डाउन नीचे चला गया, यानी कि छिप गया, बिहाइंड द ट्रीज, पेड़ों के पीछे। तो झुंड था वहाँ पे, ग्रोव था, उसके पीछे वो छिप गया, सूर्य भी छिप गया, संध्या हो गई नहीं इस वजह से। And at last the king struck the spade into the ground and said, और अंत में फिर राजा ने उस कसी को ग्राउंड में गाड़ दिया, जमीन में गाड़ दिया और कहा, I came to you wise man, बुद्धिमान आदमी, मैं तो आपके पास आया था, for an answer to my questions, अपने प्रश्नों के जवाब पाने के लिए। If you give me no answer tell me so I will return home, अगर आप मुझे कोई जवाब नहीं देना चाहते थे, if you can give me no answer, अगर आप मुझे कोई जवाब नहीं दे सकते, टेल मी तो मुझे बता दो, सो ऐसा मुझे बता दो, and I will return home, और मैं अपने घर वापस लौट जाऊंगा, मैं आपको परेशान नहीं करूंगा। Here comes, here comes someone running said the hermit. Hermit ने कहा कि यहाँ पे कोई दौड़ता हुआ आ रहा है। सेड द हर्मिट, हर्मिट ने कहा कि यहाँ पे कोई दौड़ता हुआ आ रहा है। तो प्यारे बच्चों, ये फर्स्ट पार्ट है हमारे वीडियो का, ये हमने कर लिया है। इसमें कुछ क्वेश्चंस हैं जो दिए गए हैं। इसी चैप्टर का सेकंड पार्ट हम अभी कंटिन्यू रखेंगे और इन क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको करने के लिए दे रहा हूँ ताकि इसके आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं बता सकूँ। वैसे एक बार क्वेश्चंस मैं आपको समझा देता हूँ, कोशिश करना ये क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर पाएँ इनका, नहीं तो जवाब आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलने ही वाला है जो हमारा पार्ट सेकंड है इसी में।
और इसका वीडियो आपको अभी मिल जाएगा, साथ में अगले दिन आपको नेक्स्ट डे इसका पार्ट सेकंड मिलेगा। तो चलिए डिस्कस करते हैं फर्स्ट सेकंड क्वेश्चंस और इसके part. Why did the king want to know answers to three questions? Why क्यों, the king want राजा चाहता था, डिड चाहता था, did the king want, want चाहता था, टू नो द आंसर्स जवाब जानना, नो जानना, टू Three Questions अपने Three Questions के जवाब क्यों जानना चाहता था, क्या चीज़ थी, क्या वजह थी जिस वजह से राजा को उन तीन प्रश्नों का जवाब चाहिए था। आप सोच के बताएं, इस चैप्टर को रीड करें, आप खुद भी रीड करें इसको। अगर आप खुद रीड करने में असक्षम है तो थोड़ा दोबारा वीडियो को देख लीजिए और फिर सेकेंड टाइम आप रिपीट करेंगे, खुद रीड करेंगे, सेल्फ स्टडी करेंगे तो श्योरली आप इसको अच्छे से पढ़ पाएंगे। इससे पहले मैं आपको एडवाइस करूंगा कि थोड़े इसके वर्ड मीनिंग्स है और डिक्टेशंस है, जो डिफिकल्ट वर्ड हैं उनके आप स्पेलिंग्स याद कर लें, उनकी प्रोनाउंसिएशन याद कर लें, पहले पेंसिल से अंडरलाइन करें उन डिफ़िकल्ट वर्ड्स को और उनको बाहर एक तरफ करके एक नोटबुक पे राइट डाउन करें, उनकी स्पेलिंग्स याद करें, उनकी प्रोनाउंसिएशन और फिर उनके मीनिंग याद कर लें, तो आपके लिए धीरे धीरे सभी चीज़ें आसान होने लगेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है? Messengers were sent throughout the kingdom, संदेशवाहक जो राजा के संदेश ले जाने वाले थे, वर सेंट भेज दिया गया उनको, थ्रू आउट द किंगडम पूरी राजधानी में अपने राजा ने उनको भेज दिया। क्या करने के लिए भेजा आप बताइए। फर्स्ट ऑप्शन में टू फेच वाइज मैन, बुद्धिमान आदमी को लेकर आने के लिए, फेच ब्रिंग करना, लेकर आना, ऐसा करने के लिए भेजा था। या फिर to find answers to the questions, अपने प्रश्नों के जवाब ढूंढने के लिए उनको भेजा था। या फिर third option to look for the wise hermit, बुद्धिमान जो हर्मिट थे संत को, उनकी तलाश करने के लिए भेजा था। लुक फॉर होता है तलाश करना, लुक फॉर इकट्ठा जब इसको बोलते हैं तो बोलते हैं तलाश करना, to investigate, to find out, पता लगाने के लिए, लुक फॉर करने के लिए, तलाश करने के लिए। क्या सन्यासी को तलाश करने के लिए भेजा था? या फिर फोर्थ ऑप्शन इसमें सही है, ये आप बताइए, to announce a reward for those who could answer the questions. To announce घोषणा करने के लिए एक इनाम की, एक रिवार्ड की, फॉर those उनके लिए जो उन प्रश्नों का जवाब दे सकते थे। Who could answer the questions. Make your own choice and tell. और next in the next video that will follow on next day. Thank you for watching. Please do subscribe my channel and you will get more from here. Thank you.